वेलकम स्टूडेंट्स, आज का वीडियो हम आपके लिए जो लेकर आए हैं वो किसी एक क्लास या किसी एक एज ग्रुप की प्रॉब्लम नहीं है, बल्कि हर English पढ़ने वाले के साथ में ये दिक्कत आती है और वो है forms of verbs. यानी कोई भी आपको वर्ब दी जाती है, कोई भी वर्ड दिया जाता है और हम उसकी सेकंड और थर्ड फॉर्म को चेंज करने में बहुत परेशानी महसूस करते हैं। कभी किसी के ईडी लग जाता है, किसी के टी लग जाता है, किसी के क्या हो जाता है रेगुलर verbs, इरेगुलर verbs, और इसी कंफ्यूजन में हम गलत लिखकर आ जाते हैं। या फिर जब हम English बोलते हैं या कुछ भी लिखते हैं तो हमें इतना कॉन्फिडेंस नहीं होता है कि हम सही लिख रहे हैं या नहीं लिख रहे हैं। हालांकि मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर देता हूं वीडियो के शुरुआत में कि हर English में हर चीज़ का एक एक्सेप्शन है, एक अपवाद है, लेकिन फिर भी हम ये देखें कि बहुत कुछ हद तक अगर हम इन ट्रिक्स ट्रिक्स को सीख लेते हैं तो हम हमारी verbs को सही लिखकर आ पाएंगे, क्योंकि लाखों करोड़ों वर्ड्स हैं, कहाँ तक verbs ko yad karenge, पूरी लाइफ निकल जाएगी तब भी हमें याद नहीं हो सकते। तो हमने मेहनत करके आप लोगों के लिए कुछ tricks बनाई है, आप अगर इन्हें फॉलो करें और अगर कोशिश करें तो हम बहुत कुछ हमारे verbs को सही लिखकर आ पाएंगे। आइए देखते हैं। सबसे पहले तो हमारा टॉपिक है forms of verbs, यानी कि क्रिया के प्रकार। और हर स्टूडेंट जानता है, हर इंसान जानता है कि मेनली तीन फॉर्म होते हैं, first form, second form, third form. अब इनको दूसरा तरीके से कहा जाता है, फर्स्ट फॉर्म को प्रेजेंट फॉर्म भी कहा जाता है, सेकंड फॉर्म को पास्ट फॉर्म भी कहा जाता है और थर्ड फॉर्म को पास्ट पार्टिसिपल भी कहा जाता है, जो हम हेज और हेड और साथ ही पैसिव वॉइस में यूज में लेते हैं। अब trick वन कैसे स्टार्ट करते हैं। trick वन क्या है, आई बीच में होने पर कोई भी वर्ब होगी जिसके बीच में आई दिया हुआ होगा, आप यहां पर समझिए, आई बीच में होने पर आई सेकंड फॉर्म में तथा थर्ड फॉर्म में यू लगा दें। यानी होने पर हम क्या करेंगे, ये आई है ना, इसको हटाकर, आई को होने पर आई को हटाकर, यहां पर ध्यान से समझे, जब वर्ब के बीच में आई दिया हुआ हो, यानी उस वर्ड में आई हो, कहां पर, बीच में, तो आप क्या करें, ध्यान से समझें, आई को हटा दें, यानी इस आई को आप क्या करें, हटाकर इसकी जगह क्या लगा दें, सेकंड फॉर्म बना रहे हो तो ए लगा दिया, जैसे बिगिन में ए लगाते क्या बन गया, बिगेन। और थर्ड फॉर्म बनाए तो इस आई की जगह क्या लगा दे, यू लगा दे, तो क्या बन गया, बिगन। ठीक है, अब कोई सी भी आप देख लीजिए, बस आप समझ गए होंगे। आई को अगर आपको सेकंड फॉर्म लगा बनानी है तो क्या करना है, आई की जगह ए लगाना है और थर्ड बनानी है तो यू लगाना है। ये देखिए ड्रिंक, आई आ गया, अब आई हटाया, क्या लगाया, ए, सेकंड फॉर्म के लिए ड्रिंक, और यू लगाया तो ड्रंक। फिर आगे बढ़े, सिंग, आई है, ए लगाया सेंग, संग, ठीक है। स्विम आई है, सेकंड में ए लगाया स्वयं और यू लगाया swum, third form. Ring I rang, A लगाया सेकंड फॉर्म, यू लगाया third form. Spring I first form है, सेकंड फॉर्म बनाना है तो आई को हटा के क्या लगा दे, ए लगा दे, सेकंड फॉर्म, यू लगा दिया third form. Sink first form I है, आई को हटाओ, ए लगा दिया सेकंड फॉर्म सिंक और यू लगा दिया थर्ड फॉर्म। कोई दिक्कत ही नहीं है, भले आप हजारों लाखों वर्ड्स याद कर लें, कोई परेशानी नहीं है। और दूसरी trick यहां पर समझिए, trick टू क्या है, डबल ई मिलेगा आपको, वर्ब में क्या मिलेगा, डबल ई, बीच में डबल ई मिलेगा यानी दो बार ई मिलेगा। और साथ में आपको उस वर्ब में जब वो वर्ब फिनिश हो, एंड होगी, समाप्त होगी, तो उसके एंड में आपको पी मिलेगा या फिर एल मिलेगा। ध्यान देना, वर्ब के बीच में डबल ई मिलेगा, लास्ट में पी मिलेगा या एल मिलेगा। तो आपको क्या करना है, एक ई को हटाकर लास्ट में टी लगा देना है। ध्यान से समझे, डबल ई मिलेगा, लास्ट में पी या एल मिलेगा, तो एक ई को कम करना है। दोनों में इसकी सेकंड और थर्ड फॉर्म सेम ही है, अलग अलग नहीं है। इनमें तो फिर भी अलग अलग, इसमें सेम ही है। यानी कि trick टू, डबल ई वाली वर्ब साथ में पी अथवा एल हो, हो डबल ई से एक ई हटाकर लास्ट में टी लगा देने से थर्ड वो थर्ड, सेकंड और थर्ड फॉर्म बन जाएगी। जैसे यहां पर समझिए, स्लीप डबल ई है, एक ई कम कर दिया, लास्ट में क्या लगा दिया, टी, स्लेप्ट, सेकंड और थर्ड सेम ही। फिर देखिए वीप डबल ई है, लास्ट में क्या है पी, तो एक ई कम किया, लास्ट में क्या लगा दिया टी, वेप्ट वेप्ट। कीप एक ई कम किया तो केप और साथ में क्या लगा दिया टी, केप्ट केप्ट। स्वीप ये डबल ई, लास्ट में पी है, एक ई कम किया, टी लगा दिया, स्वेप्ट स्वेप्ट। फिर डबल ई है, क्या किया, एक ई कम किया, एक ई कम करना है, लास्ट में टी लगाना है बस। यहां पर भी समझ लीजिए, मैंने यहां लिखा है क्रीप और लास्ट में पी है, तो देखिए यहां पर एक ही कम किया क्रेप और लास्ट में टी लगा दिया, क्रेप्ट क्रेप्ट। नील ये एल है, पी आई एल बताया मैंने, डबल ई में एक ई कम किया और लास्ट में टी लगा दिया। यदि डबल ई के साथ डी हो तो भी एक ही हटा दो। थर्ड फॉर्म में पी और एल हो तो हमें लास्ट में टी लगाना है, और अगर डबल ई के साथ में लास्ट में डी दिया हुआ हो तो ना तो पी पी टी कोई झंझट ही नहीं है, एक ई हटा दो आप तो सेकंड और थर्ड फॉर्म बन जाएगी। जैसे ब्लीड यानी रक्त का बना, सेकंड और third form bled bled. Feed भोजन, भोजन खाना, भोजन करवाना किसी को भी, तो इसमें भी डी दिया हुआ है, एक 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 ई कम कर दिया, फेड फेड। तो ये हमने शॉर्ट एंड स्वीट में एक, एक पहला पार्ट है। अभी हम और सारी ट्रिक्स समझेंगे क्योंकि लाखों करोड़ों वर्ड्स हैं, तो उसमें हमें ट्रिक्स को कंटिन्यू दो चार पार्ट में हम अच्छे से समझ जाएंगे। आप ऐसे कई सारे verbs बना के देखें, प्रैक्टिस करें, ताकि आप कंटिन्यू जिंदगी भर के लिए ये थर्ड और सेकंड फॉर्म की जो आपके परेशानी आ रही है उससे काफ़ी कुछ हद तक मुक्त हो पाएंगे। मेरा प्रयास है आप लोगों को English में परफेक्ट करना। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर करें। अगले वीडियो में फिर नई trick के साथ आपसे मुलाकात होगी। आप चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें स्टूडेंट्स। Thank you.